कि बॉलिवुट के सबसे भैत्री नाइक्टर आमिर खान को शायर ऐसे ही मिस्टर परफेक्स ने शिन नहीं कहा जाता जिया जानकारी के लिए बता दे कि इन दे वो आमिर खान अपनी फिल्म ठक्स ओफ इंदोस्तान को लेकर को चर्चाने हैं तो वहीं आमिर खान ने अपनी फिल्म हिट करवानी की एक अजीव से पैफ्रे आजबा लिये हैं जियाद अलसल खबरों की माने तो फिल्म ठक्स ओफ इंदोस्तान इस साल 7 नवंबर की जगा 8 नवंबर की दिन रिलीस की जाएगी और फिल्म की रिलीस दे को चेंज करने की पीछे आमिर खान का बहुत बड़ा हाथ है जियाद अलसल आमे खान बॉक्स ओफिस पर बिजनस को बहुत अच्छे से समझते हैं इसलिए उन्होंने मेकर्स को सला भी है कि ठक्स ओफ इंदोस्तान को दिवाली के अगले दिन रिलीस किया जाए वो जानते हैं कि अगर ठक्स ओफ इंदोस्तान दिवाली के दिन आती है तो इसके शाम के शोज में गिरावत आएगी क्योंकि सभी हिंदू लक्ष्मी पूजा में वियस्त रहेंगे यही कारण है कि अब फिल्म दिवाली के अगले दिन रिलीस की जाएगी इससे ठक्स ओफ इंदोस्तान का पहला देन शानदार रहेगा और जनकी शुरुआज से ही रिकॉर्ड दर्श करना शुरू करतेगी नेक्स नाइन न्यूसरूम से सुगन्दा नमिकर पो झाल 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 झाल